अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, microsoft excel 365 की आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे series और fill के बारे में। इसे हम flash fill भी कहते हैं। सपोज़ हमारे पास कोई डाटा और हमने उसको नंबर लगानी है one two three four up to जहाँ तक हमने उसको लगाना है, तो ये हमारे पास एक series है। microsoft excel हमें ये series ऑटोमेटिकली क्रिएट करने की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है। इसके साथ साथ अगर हम लोगों ने वीकेंड के नाम ऐड करने हैं वो भी हम कर सकते हैं, और मंथ के नेम ऐड करने हैं तो वो भी हम कर सकते हैं। लेकिन क्या है कि हम लोग अगर कंट्री नेम्स इसमें ऐड करना चाहें या कुछ और करना चाहें तो वो हम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट के अंदर चंद एक जो है वो बिल्ट इन लिस्ट मौजूद है, कुछ चीज़ें हमें खुद से क्रिएट करनी पड़ती है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि हम कस्टम लिस्ट किस तरह से तैयार कर सकते हैं। इसके साथ हम लोग बात करेंगे smart fill के बारे में। Smart fill के बारे में हम लोग इसलिए बात करेंगे कि जो series या fill है smart fill उससे डिफरेंट है। हम कोई भी ख़ास पैटर्न जो है वो microsoft excel को दे देते हैं तो वो ये उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हमारी जो वो अगली टास्क को परफॉर्म करता है, हमारे दी कमांड्स को एग्जीक्यूट करता है। तो हम लोग आज के इस वीडियो में ये भी सीखेंगे कि हम smart fill किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम लोग बात करेंगे copy और paste के बारे में। नॉर्मली हम लोग copy और paste तो कर लेते हैं, लेकिन microsoft excel के अंदर हमारे पास एक एडवांस ऑप्शन है स्पेशल का। हम paste special करते हैं और paste special के अंदर डिफरेंट हमारे पास टेन टू अलेवन जो है वो टास्क है जो हम परफॉर्म कर सकते हैं। सपोज़ हमने डाटा copy करना है, हमने उसके फार्मूलाज को copy करना है, हमने फॉर्मेट को copy करना है, या फिर हमने जस्ट table format को copy करना है और कुछ भी copy नहीं करना है। इसी तरह हमने टेबल को इन्वर्स करना है या रिवर्स करना है, ट्रांसपोज करना है। डिफरेंट ऑप्शन हैं हमारे पास। आज की इस वीडियो में हम सबको अप्लाई करके देखेंगे कि हम उनको कहाँ कहाँ पर कैसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए स्क्रीन की तरफ, let's do follow the steps. तो बात करेंगे हम लोग fill के बारे में। हम देख रहे हैं कि fill किस तरह से काम करता है। हमने एक टेक्स्ट लिखा हुआ मंडे, हम इसको ड्रैग करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली fill हो जाएगा और जो है वीक डेज़ वो सारे आ जाएंगे। इसी तरह अगर हम लोग चाहें तो इसके अंदर डिफरेंट मैनिपुलेशंस भी कर सकते हैं। हमें वीक डेज़ के जो है वो जस्ट ओनली डाटा चाहिए या फिर हमें इसका फॉर्मेट चाहिए तो साथ में छोटा सा डायलॉग बॉक्स होगा, छोटी सी विंडो होगी, उस पर क्लिक करेंगे तो ऑप्शन होंगे ओनली fill या फिर जो है इसका फॉर्मेट का। हम लोग वो सारा जो है मैनिपुलेशंस कर सकते हैं इस छोटे से बॉक्स की मदद से जो हम कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारे पास आखिर में जो लास्ट वाला है वो है कि हम लोग वीक डेज़ लेना चाहें तो हम लोग, क्योंकि हमने इसको वो दिया है तो वीक डेज़ करेंगे, इसमें सैटरडे और संडे जो है वो ख़त्म हो जाएगा और जस्ट वीक डेज़ जो है वो वर्किंग रह जाएंगे। इस तरह से हम लोग एडवांस fill भी कर सकते हैं। एडवांस fill में हमें पैटर्न देना पड़ता है कि हम किस तरह की series चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर वन टू लिखता हूँ और उसके बाद इसको ड्रैग करता हूँ तो ये one two three up to जहाँ तक हम इसको ड्रैग करेंगे ये पूरी एक series क्रिएट कर देगा, ये उसको ऑटोमेटिकली fill कर देगा एडवांस fill की जो है ऑप्शन की वजह से। इसी तरह हम लोग इसमें टेन और ट्वेंटी करते हैं और फिर दोबारा इसको ड्रैग करते हैं तो क्या होगा, ये हर नेक्स्ट रो के अंदर जो है वो टेन की इंक्रीमेंट करता चला जाएगा और उसी हिसाब से इसने ऐड कर देना है। अगर हम इस टेन के जगह ट्वेंटी की जगह थर्टी करते हैं तो क्या होगा कि हम दोबारा ड्रैग करने पर दोबारा ये ट्वेंटी की एडिशन करना शुरू कर देगा। तो हम इसको पैटर्न देंगे, उसी पैटर्न के मुताबिक ये एडवांस fill के थ्रू जो fill करता जाएगा और ये ऑटोमेटिक होता है, हमें इसमें कुछ नहीं करना होता।
इस तरह हम लोग अगर मंथ नेम या वीक नेम की तरह मंथ नेम लिखते हैं तो वो भी ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो हम ऑटोमेटिक नहीं कर सकते क्योंकि वो ऑफिस के अंदर प्री डिफाइंड नहीं होती हैं, उन्हें हमें खुद से डिफाइन करना पड़ता है। इसमें हम एग्जांपल ले सकते हैं कंट्री नेम की। अगर हम कंट्री नेम लिखते हैं और उसको हम लोग ड्रैग करते हैं तो सेम copy हो जाएगा, हम जहाँ तक भी उसको ड्रैग करेंगे। अगर हम चाहते हैं कि हमको कस्टम लिस्ट तैयार करने के जो हम अपने डाटा में इंसर्ट करें तो ऑटोमेटिकली हो जाए, तो चलिए उसको देखते हैं हम किस तरह से कर सकते हैं। हम लोग जाएंगे अपने फाइल ऑप्शन पर। फाइल पर जाने के बाद हम लोग सबसे नीचे आ जाएंगे ऑप्शंस मेन्यू पर और यहाँ से हम लोग चले जाएंगे एडवांस में। एडवांस में हम जाने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे और एंड पर जाकर हमें लिख मिलेगा एडिट कस्टम लिस्ट का। एडिट कस्टम लिस्ट पर हम क्लिक करेंगे तो देखिए हमारे पास कुछ लिस्ट जो है वो डिफाइंड है, जिसमें मंथ की और डेज़ की है। इसी तरह से हमारे पास और कोई ज़्यादा लिस्ट नहीं। तो यहाँ हम क्रिएट कर रहे हैं डिफरेंट, यहाँ पर जब मुख्तलिफ जो है वो कंट्रीज़ के नाम लिखेंगे, आप कोई प्रोडक्ट के हवाले से लिस्ट क्रिएट करना चाहें, एनीथिंग जो आप इसको लिस्ट देना चाहे वो दे सकते हैं, वो ऑटोमेटिक लिस्ट हो जाएगी। जहाँ हमें ज़रूरत पड़ेगी हम उसका कर सकते हैं। ऐड करेंगे हम लोग तो हमारे पास ये लिस्ट ऐड हो चुकी है। ओके, अब हम लोग आते हैं और हम लिखते हैं अपना नेम फर्स्ट पाकिस्तान, और अब जब हम ड्रैग करेंगे तो हमने जो लिस्ट इसको दिया वो लिस्ट रिपीट होगी। अगर हम इसको ज़्यादा ड्रैग कर लेंगे तो ये लिस्ट रिपीट होना शुरू हो जाएगी क्योंकि हमारे पास जितने नेम होंगे। इसी हिसाब से हम लोग कस्टम लिस्ट तैयार कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे next copy paste and special paste के बारे में। तो डाटा जो होता है हम उसको copy paste तो कर लेते हैं, लेकिन excel में हमारे पास कुछ एडवांस ऑप्शंस भी होते हैं copy paste के हवाले से। तो हम डाटा को copy करते हैं और जस्ट ओनली paste करते हैं तो हमारे पास पूरा डाटा जो वो paste हो जाएगा। लेकिन अगर हम इस डाटा को copy करें और paste के ऑप्शन पर चलें तो हमारे पास स्पेशल paste का एक ऑप्शन होगा। स्पेशल paste को हम अगर एक्सप्लोर करें तो देखिए इसके अंदर हमारे डिफरेंट ऑप्शन हैं, जिसके अंदर हम इसको फॉर्मेट भी ले सकते हैं, जस्ट डाटा भी ले सकते हैं और इसके साथ साथ हम इसका फार्मूलाज भी ले सकते हैं, जस्ट डाटा लेंगे और फार्मूलाज को छोड़ भी सकते हैं। एंड इसके अलावा और भी बहुत सारी जो है इसके अंदर ऑप्शन हैं, नियर अबाउट टेन प्लस ऑप्शन हैं। हम लोग डाटा को अगर जब ओनली डाटा लेना चाहें तो हमारे पास रॉ डाटा आ जाएगा, उसकी कोई फॉर्मेटिंग भी नहीं आएगी। इसी तरह हम लोग अगर जस्ट फॉर्मेटिंग लेना चाहें तो हमारे पास डाटा की फॉर्मेटिंग आ जाएगी और कोई डाटा नहीं आएगा। अगर हम लोग चाहते हैं कि हमारे पास ना डाटा और फॉर्मेटिंग हो, जस्ट ओनली टेबल हो जाए, उसका फॉर्मेट आ जाना चाहिए, या जस्ट डाटा हो और उसके साथ जो है वो फंक्शंस आ जाने चाहिए, तो हम उसको भी परफॉर्म कर सकते हैं। तो वो भी आप इट्स अप टू कि आप कौन सा ऑप्शन जो है वो इस्तेमाल करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। There are lot of option in special paste जिनको आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी वर्किंग को इन्हेंस कर सकते हैं। और बहुत सारे टास्क जो हैं वो हम लोग जो मैनुअली करने होते हैं या हम लोगों ने किसी टास्क को करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा परेशान होना पड़ता है, उसकी जो यहाँ पर हमारे पास बहुत बड़ी फैसिलिटी है कि स्पेशल paste जो है हमें वो काफ़ी सारी चीज़ें प्रीमेड बनी बनाई मिल जाती हैं, जिसमें हमें बहुत ज़्यादा जो है वो मेहनत नहीं करनी पड़ती और बहुत ज़्यादा हमें सोच विचार नहीं करनी पड़ती कि हम ये किस तरह से कर पाएंगे। स्पेशल paste का ऑप्शन हमें डिफरेंट ऑप्शन हमें प्रोवाइड करता है। इनको एक्सप्लोर करें, खुद से देखें कि हमारे पास यहाँ पे कौन कौन से ऑप्शन है। यहाँ पे हमारे पास वैल्यू paste का भी ऑप्शन है और अदर paste का भी ऑप्शन है। तो paste में चले जाएंगे, paste में हमें डिफरेंट ऑप्शन मिलेंगे, फॉर्मेट, इसके अलावा data, each and everything special paste में हमारे पास और होती है। हम लोग बात करेंगे अब एक स्पेशल paste के छोटे से ऑप्शन के बारे में, मोर के ऑप्शन के बारे में, कि हम लोग उसे किस तरह से कर सकते हैं, क्योंकि ये तो हमारे पास विजिबल है और हम कर लेते हैं। जो हमारे पास विजिबल नहीं है उसको कैसे करेंगे। मेरे पास लिस्ट है, मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ। अब मैं जाता हूँ copy पर और paste पर जाकर मैं इसके स्पेशल पेज को खोलता हूँ। तो ये देखिए हमारे पास छोटा सा डायलॉग बॉक्स खुलेगा, मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। अब मैं जिस कॉलम में ऐड कर रहा हूँ वो नेक्स्ट है, उसके अंदर फाइव ऐड है, फाइव ऐड तो मैं इसको ऐड का बटन दबाऊंगा तो जो इसके अंदर ऑलरेडी मौजूद है उसको पिछले के साथ ऐड कर देगा। अब इसमें नाइन्टी फाइव है, फिफ्टी है, थर्टी सिक्स है, तो हमारे पास नेक्स्ट वाले में फाइव का फिगर है। हम जैसे ही ऐड पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो नेक्स्ट कॉलम होगा तो एडिशन के साथ होगा, पिछला डाटा और अगला डाटा ऐड हो जाएगा। इसी तरह अगर हम लोग दोबारा जाकर इस बॉक्स को देखें तो हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं, मल्टीप्लाई का, सब का, टट का, डिवाइड का। हम कोई भी ऑप्शन यूज़ करें तो ये उसी तरह उसको परफॉर्म करेगा। अब हम लोग बात करेंगे ट्रांसपोर्ट के बारे में। तो हम लोग copy करेंगे अपने डाटा को। डाटा को copy करने के बाद हम ट्रांसपोज करेंगे। लेट्स मूव, मैं नीचे की तरफ थोड़ा सा ले जाता हूँ विंडोज़ को, ताकि हम इसको इजीली ट्रांसपोज कर सकें। तो हम लोग यहाँ पर आते हैं और हम लोग यहाँ पर आकर अब दोबारा स्पेशल पेज पर जाते हैं और क्लिक करते थे छोटे से डायलॉग बॉक्स पर transpose and then okay. The moment you click okay, all the data will be converted from column to row. हमारा डाटा रो की तरफ जो है वो सारा सारा ट्रांसपोज हो जाएगा। अब हम अपने डाटा को copy करते हैं। Copy करने के बाद क्या करते हैं कि हम इसको डिफरेंट शीट्स पर ले जाना चाहते हैं, तो हम एक शीट पर जाएंगे, क्लिक करेंगे, देन हम शिफ्ट को होल्ड करेंगे और शीट्स को और सेलेक्ट करने के बाद paste कर देंगे। तो जैसे ही हम लोग paste करेंगे हमारी हर शीट के, हमारी हर वर्कशीट के अंदर वो उसी लोकेशन पर जिस लोकेशन पर हमने अपनी कर्सर को मूव किया था डाटा जो है paste हो जाएगा। अब बात करते हैं flash fill और smart fill के बारे में। Flash fill या smart fill हमारे पास एक ज़बरदस्त ऑप्शन है, ऑटोमेटिक काम करता है। हमें क्या करना होता है, कुछ पैटर्न देना होता है। अब हमारे पास ये डाटा है थ्री ब्लॉक्स में है, समझ लें एक ही कॉलम, एक ही सेल के अंदर, एक ही कॉलम के अंदर। तो हम क्या करेंगे, हम फर्स्ट वाला जो है फिगर इसका लिखेंगे, देन हम कंट्रोल ई करेंगे। तो ये क्या होगा, ये flash fill होगा smart fill के थ्रू। ये हमारी जो फर्स्ट फिगर है जो हमने उसको दिया एक पैटर्न, उसको फॉलो करते हुए इसने वो डाटा हमारा जो है वो कर दिया। इसी तरह हम लोग अगर मिड वाला डाटा लेना चाहें हम इसको करेंगे और जस्ट ओनली कंट्रोल ई करेंगे तो हमारे पास मिड वाला डाटा आ जाएगा और फर्स्ट वाला और थर्ड वाला जो है वो हमारे पास नहीं आएगा। हम लोग अगर लास्ट वाला लेना चाहें तो लास्ट वाला डाटा देंगे एंड कंट्रोल ई करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली उसको डिटेक्ट करने के बाद लास्ट वाला डाटा ले लेगा। सिमिलरली अगर हम लोग चाहें तो हम टेक्स्ट के साथ भी ये कुछ कर सकते हैं। हमने अभी तक तो न्यूमेरिक के साथ ही थे, हम टेक्स्ट के जाते हैं, हम लिखते हैं टेक्स्ट कुछ लिखते हैं अपना वीक डेज लिख लेते हैं एंड देन हम लोग एमओ लिखते हैं और कंट्रोल ही करते हैं तो हमारे पास पहले टू डिजिट्स आ जाएंगे। इसी तरह हम लोग अगर मिड वाले लेना चाहें एंड वाले लेना चाहें तो सेम मैनिपुलेशन हम इसके साथ भी कर सकते हैं। तो flash fill और smart fill का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि हम लोग smart fill के थ्रू जो भी हम इसको ऑप्शन देंगे, जो भी पैटर्न देंगे उस पैटर्न को copy कर लेगा और flash fill के थ्रू इसको fill कर देगा। तो ये दोनों फंक्शन एक साथ काम करते हैं, ये ऑटोमेटिक काम करते हैं। हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, हमें इसमें किसी किस्म की सेटिंग्स नहीं करनी है, हमें जस्ट केयरफुली इसको एक पैटर्न देना है जो हम पैटर्न हम देना चाहते हैं। अब हम जो है डिफरेंट कॉलम्स और copy करते हैं और इनको मर्ज करके देख लेते हैं, हम उनको कंबाइन किस तरह से कर सकते हैं। तो हमारे पास ये तीन कॉलम है, मैं मंडे लिखता हूँ, इसमें एक हैश टैग लगाता हूँ, हैश लगाता हूँ फ्रंट और फिर मिड वाला और आखिर वाला लिखता हूँ। देन हम इसको कंट्रोल ई करते हैं। तो देखिए इसने तीनों कॉलम का डाटा जो है वो उठा लिया है और उसको एक हमारे प्रोवाइडेड पैटर्न के अगेंस्ट जो है सारे के सारे डाटा को इसने fill कर दिया हुआ है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।